इतनी बेड़ ब्रांच को आगे से टिप से कट कर दीजेे तहां कि जो है आगे इसकी ग्लोथ निकल कर आए जो ग्रोथ इसके रुक гई है वो ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाएगी तो जैसे आप इसके cutting करते हैं, cutting करने के बाद आपने इसके उपर fungicide powder जरूर लगाना है टिप के उपर, नहीं तो ये die back हो जाएगा, fungus attack हो जाएगा और die back हो जाएगा, तो इसलिए आपने इसकी dead shoots की cutting करने के बाद, fungicide powder या healthy powder आपने जरूर लगाना है, तो अभी ये देख helping कर रहा है और dead shoots इसकी बहुत जादा बन गई है तो इसी तरह से आपने इनकी cutting करते रहना है, तो बरसात के बाद एक बाद आपने soft pruning जरूर करनी है, प्लांट की तहांकि प्लांट आपकी अच्छी सी growth निकाल के आपको दे और अच्छी flowering इस पर दे तो इस तरह से आपन प्लांट की care करनी है,